Hello friends, welcome back to my channel. I am Manoj Kumar और दोस्तों आज फिर से बात करेंगे एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक की। हमेशा की तरह कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट ज़रूर होता है। सो, दोस्तों लास्ट कई वीडियोस में OTBI के डिफरेंट डिफरेंट फंक्शनैलिटी को बहुत अच्छे तरीके से हमने समझ लिया। आज बात करेंगे किस तरीके से मेरी Master Detail Report बनती है, या बोल सकते हैं summary detail report जो बनती है वो किस तरीके से बनती है। अब वो रिपोर्ट एक ही लेयर पे भी बन सकती है और डिफरेंट डिफरेंट लेयर पे भी, मतलब डिफरेंट डिफरेंट वेब पेजेस पे भी बन सकती है। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कैसे वो एक लिंक पे, समरी के एक लिंक पे क्लिक करने के बाद डिटेल का जो व्यू है वो किस तरीके से दिखाता है। तो उसके लिए सबसे पहले मैं लेके चलता हूँ आपको कहाँ, fusion की विंडो पर। एक यूज़र से लॉगिन कर लेता हूँ। लॉगिन करने के बाद सिंपली जाता हूँ टूल्स में। टूल्स में चलते हैं दोस्तों। टूल्स में मेरे को टूल्स एंड टूल्स के बाद जाता हूँ रिपोर्ट एंड एनालिटिक्स पे, और यहाँ पर आने के बाद सिंपली सिंपली हम आ जाते हैं दोस्तों कहाँ पर, ब्राउज कैटलॉग की अपनी इस विंडो पर। अब इस विंडो पर आने के बाद सिंपली हम क्या करते हैं, हम एक एनालिसिस बनाते हैं। अब एनालिसिस हम हर बार क्रिएट एंड एनालिसिस वाले तरीके से बना रहे हैं दोस्तों। आपकी थोड़ा डिफरेंट वे लेते हैं, डिफरेंट वे नहीं है एक्चुअली। सिंपली सबसे पहले उस लोकेशन पे चले जाइए जहां भी आपको जाना है, या नहीं भी जाइए। सिंपली आपने ब्राउज कैटलॉग पे क्लिक किया, न्यू पर गए, एनालिसिस सेलेक्ट किया। एनालिसिस में यहाँ पे बस डिफरेंस है कि यहाँ पे मैं सर्च नहीं कर सकता, मुझे स्क्रॉल करने के बाद ही अपने जो सब्जेक्ट एरिया उसको यहाँ पे चूज़ करना पड़ेगा। तो मैं क्या सब्जेक्ट एरिया लेने वाला हूँ, मैं लेने वाला हूँ इनवॉइस वाला सब्जेक्ट एरिया। तो कहाँ पे मिलेगा, payable invoice, payable invoice transaction real time. तो सिंपली इसको मैंने सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद मेरी एक सिंपल विंडो यहाँ पे खुल जाती है। यहाँ पर क्राइटेरिया है, क्राइटेरिया के नीचे उसका सब्जेक्ट एरिया है, और यहाँ पर प्रॉम्प्ट, रिजल्ट, एडवांस, इनकी बात भी हम पहले ही कर चुके हैं। तो आज मैं क्या करने वाला हूँ, सिंपली ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ पे कुछ कुछ कॉलम्स अपने सेलेक्ट करूंगा। तो क्या करने वाला हूँ, मैं बनाने वाला हूँ आज summary detail report. तो सबसे पहले डिटेल को डिज़ाइन करते हैं, फिर डिटेल का कॉपी यूज़ करके समरी बनाएंगे, फिर दोनों को इंटरलिंक करेंगे। कैसे करते हैं, तो समरी के लिए, सॉरी डिटेल के लिए हम क्या लेते हैं, इनवॉइस की कुछ कुछ बेसिक डिटेल ले लेते हैं, लाइक जनरल इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं पहले इनवॉइस की, थोड़ी थोड़ी, थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेते हैं सो that मुझे इजीली दिख जाए। तो मैं ले लेता हूँ इनवॉइस नंबर लेता हूँ, इनवॉइस डेट ले लेता हूँ, इनवॉइस आईडी ले लेता हूँ। तो यहाँ पे मुझे मिला invoice number, simply drag and drop, then invoice type, चलिए ले लेते हैं इनवॉइस टाइप भी क्योंकि मुझे डिटेल रिपोर्ट बनानी है। Then invoice ID, invoice date ले लेते हैं, ये तो यूज़फुल होगा हमारे लिए, इनवॉइस की डिटेल है। Then after then after then after then after सप्लायर या सेलर भी ले लेते हैं अगर इसमें आ रहा हो। Yes, party name and sites भी आ रहा है। सो किस पार्टी का है और उसका साइट क्या है, ये पाँच छः चीज़ें मैंने ले ली। साथ में इनवॉइस का अमाउंट भी ले लेते हैं, सो दैट मुझे पता लगे मेरी इनवॉइस पे कितना अमाउंट था, कितना अमाउंट पेड था, कितना रिमेनिंग था, वो भी लेते हैं। तो इनवॉइस का अमाउंट मैंने यहाँ पे ले लिया ड्रैग एंड ड्रॉप करके, और सिंपली यहाँ पे पेड अमाउंट, कितना अमाउंट इस पर पेड है। अब यहाँ पर मेरे पास तीन और तीन छः, टोटल सेवन कॉलम्स है जिनको यूज़ करके मैं अपनी समरी रिपोर्ट बनाने वाला हूँ। इन कॉलम्स को मैंने ले लिया। रिजल्ट देखते हैं, रिजल्ट किस तरीके का दिख रहा है। इनको देखने के बाद रिजल्ट मुझे इजीली समझ में आ रहा है, देखिए किस तरीके से बना हुआ है। ठीक है भाई, रिजल्ट आ गया। प्रॉम्प्ट्स में मैं अभी कुछ भी नहीं दे रहा हूँ दोस्तों, क्लियर, प्रॉम्प्ट्स में दे नहीं रहा हूँ, एडवांस में हम कुछ छेड़ नहीं रहे। क्राइटेरिया पे आते हैं, सिंपली इसको सेव करते हैं। सेव करने के लिए कुछ नहीं है, मैं यहाँ पर अपने जो एनालिसिस बना रहा हूँ उसको सेव कर देता हूँ। तो किस नाम से सेव करता हूँ, मैं करता हूँ इसको invoice detail O T B I report detail, right. इसको आइडेंटिफाई करने के लिए इसको समथिंग कुछ आ, ठीक है, इसको हम दे लेते हैं एक्स एक्स ना दे करके कुछ आ, अलग सा नाम दे लेते हैं। हालांकि एक्स एक्स देना चाहिए कस्टमाइजेशन के लिए, बट यूनिकली आइडेंटिफाई करने के लिए लेट से मैं आ, कुछ ए ए दे लेता हूँ, जिससे मुझे इजीली आइडेंटिफाई हो जाए। हालांकि वैसे भी हो जाएगी आइडेंटिफाई तो मुझे। तो ए वाली हम समरी डिटेल बनाएंगे। तो सिंपली इसको मैंने सेव कर दिया। कहाँ सेव कर रहा हूँ? कस्टम के अंदर, O T B I reports के अंदर। सिंपली ये सेव हो गया। यहाँ तक मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब मेरे पास क्या है, अब मेरे पास इनवॉइस का पूरा डिटेल है। अब इसकी समरी बनाते हैं। अब समरी किसी भी बेसिस पे हो सकती है, इनवॉइस टाइप के बेसिस पे हो सकती है कि कितने नंबर ऑफ टाइप्स की इनवॉइस है, उनका क्या अमाउंट है, उनके बेसिकली उसके बेसिस पे भी हो सकती है, आ, जो सेलर है, सप्लायर है, उसके बेसिस पे भी हो सकती है। तो किसी के भी बेसिस पे आप अपनी क्वेरी को जो है वो मॉडिफाई कर सकते हो। तो मैं क्या करता हूँ, अभी केवल और केवल यहाँ पे लेट से मैं सप्लायर ले लेता हूँ, सप्लायर नेम ले लेता हूँ। सप्लायर नेम के बेसिस पे इसको मैं क्या करूँगा, मैं इसको मॉडिफाई करूँगा। तो मैं क्या करने वाला हूँ, सिंपली डिलीट किया इनवॉइस नंबर, सिंपली डिलीट किया मैंने इनवॉइस डेट। गौर कीजिएगा दोस्तों, डिटेल ऑलरेडी सेव्ड है। मैं यहाँ पे समरी बना रहा हूँ। तो पार्टी नेम ले लिया, पार्टी का साइट ले लिया, और पार्टी की साइट के बाद invoice amount and paid amount मैंने ये भी ले लिया। ठीक है, इसके बेसिस पे ही मेरा पार्टी के बेसिस, चलिए साइट को भी यहाँ से हटा देते हैं। पार्टी के बेसिस पे अब इनवॉइस का टोटल अमाउंट और पेड अमाउंट मुझे यहाँ पर दिखना चाहिए। मैं एक बार इसमें जाता हूँ, ये देखिए मुझे यहाँ पे कुछ कुछ डेटा दिखाई देने लगा। एबीसी लिमिटेड है जिसका इनवॉइस का अमाउंट इतना है, पेड अमाउंट इतना है। अब अगर आपको इस पर डिटेलिंग पे जाना है कि ये किस किस का है, तो आपको इसकी डिटेल रिपोर्ट बनानी पड़ेगी और डिटेल हमारी ऑलरेडी बनी हुई है। अब हम क्या करना है, अब कि इसको सेव नहीं कर रहा हूँ दोस्तों, गौर करना, सेव नहीं कर रहा हूँ क्योंकि सेव करते ही मेरा A A invoice detail O T B I जो डिटेल है, इनवॉइस डिटेल, वो रिप्लेस हो जाएगा। तो मैं सेव एज करने वाला हूँ। सेव एज करते ही ये मुझसे पूछेगा कि अब कि आप किस नाम से सेव करने वाले हो, तो मैं A A invoice summary, summary O T B I report के नाम से इसको सेव कर देता हूँ। अब मेरे पास, अब मेरे पास दोस्तों दो यहाँ पर क्या है, दो मेरे पास एनालिसिस है। दोनों एनालिसिस मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए दो एनालिसिस है, ए नाम से आपको दिख रहे हैं, फर्स्ट ऊपर वाले जो दो हैं वही यहाँ पर एनालिसिस है। एक समरी है, एक डिटेल है। तो समरी में देखिए मेरे पास ये डेटा आ रहा है। अब मैं ये चाहता हूँ कि जब मेरी रिपोर्ट चले, मैं आपको एक बार रिपोर्ट चला के भी दिखा देता हूँ सो that यहाँ सन में ओपन करता हूँ दोस्तों इसको। जैसे ही ओपन करता हूँ, आह सॉरी डिटेल मैंने चला दिया, बैक करता हूँ एक बार। समरी, समरी को जैसे ही चलाऊंगा, देखिए समरी के चलते ही आपके पास पार्टी वाइज उसका टोटल आएगा। मैं चाहता हूं जब मैं इस एबीसी पार्टी पे क्लिक करूं तो जो समराइज डेटा है इसका डिटेल मुझे दिख जाए, किस किस इनवॉइसेस को मिलाकर के ये इनवॉइस पेड और इनवॉइस अमाउंट जो बना है किस किस को मिला के बना है। तो ये कैसे करेंगे, इसके लिए बनाना पड़ेगा मुझे कुछ एक लिंक। तो चलते हैं दोस्तों, एडिट करते हैं अपनी रिपोर्ट को। किस पे हूँ दोस्तों, गौर कीजिए, समरी वाली रिपोर्ट आपकी पहले चलेगी, समरी से ही आपको डिटेल पे जाना। तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं पार्टी नेम पर जा रहा हूँ, गौर करना है दोस्तों, पार्टी नेम पे जा रहा हूँ। पार्टी नेम पे जाके कॉलम प्रॉपर्टीज में जा रहा हूँ, उसके बाद इंटरेक्शन पे जा रहा हूँ, यहाँ पर सेलेक्ट करता हूँ एक्शन लिंक। एक एक्शन लिंक यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं, उसका नाम देते हैं find invoice detail, find invoice detail. जैसे ही इस पर क्लिक करूंगा ये फाइंड इनवॉइस डिटेल पे जा लेके, डिटेल का स्पेलिंग आई थिंक गलत है, फाइंड इनवॉइस डिटेल। अब क्या करने वाला हूं मैं, एक रिपोर्ट से दूसरी रिपोर्ट को कॉल करने वाला हूं। तो मुझे क्या यूज करना है, मुझे यूज करना है navigate to B I content. Navigate to B I content करता हूं तो ये मुझे बोलता है कि भाई वो लोकेशन पे जाकर के मुझे बता दो कहां पर आपकी रिपोर्ट रखी हुई है। तो सिंपली दोस्तों मैं क्या करने वाला हूँ, देखिए OTBI में आ गया। OTBI report में मैंने समरी से खड़े होकर मैंने डिटेल को यहाँ पर लिंक इसके साथ कर दिया, ठीक है। ओके करने से पहले डिपेंड करता है आप सेम विंडो पे देखना चाहते हो या अदर विंडो पे, तो ये अभी के लिए, अभी के लिए ठीक है, अभी के लिए मैं इसको सेम विंडो पे रहने देता हूँ। ओके कर दिया। कंडीशनली क्या होता है दोस्तों ये भी मैं आपको समझाऊंगा, बिल्कुल परेशान नहीं होना है। ओके कर दिया, यहाँ पे भी मैंने ओके कर दिया, अब सेव कर दिया। अब मेरे समरी वाले डेटा को एक बार जाके देखते हैं, वहां पर एक हाइपर लिंक मेरा बन के रेडी हो गया। तो मैं जाता हूँ यहाँ पे बैक करता हूँ दोस्तों, रिफ्रेश करता हूँ और आपकी समरी वाले को जैसे ही ओपन करता हूँ तो हाइपर लिंक तो मेरा बन गया। डिटेल पे जैसे ही क्लिक करूँगा, देखिए एबीसी लिमिटेड पे जैसे ही क्लिक करूँगा तो मुझे कुछ ना कुछ दिखना चाहिए। यहाँ पे फाइंड इनवॉइस डिटेल क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पे मुझे क्या दिख रहा है, यहाँ पे मुझे डेटा तो आ रहा है बट एबीसी का नहीं आ रहा है, यहाँ पे सारी पार्टीज का डेटा आ रहा है। मतलब इसने वो मेथड तो यूज़ किया कि यहाँ से वहाँ जाए, एक्शन परफॉर्म करे, लेकिन एक्शन परफॉर्म करने के बाद ये किस तरीके से मेरा आ, जो लिंक है इस वाले सेलर का या इस वाले सप्लायर का, वो आने वाले डिटेल वाले सप्लायर के साथ लिंक नहीं बना। तो इस लिंक को बनाने के लिए बहुत ध्यान से सुनना है दोस्तों। इस एबीसी लिमिटेड पे जब मैं क्लिक करता हूं तो ये डिटेल वाले एनालिसिस को रन कर रहा है but not for ABC limited. क्यों नहीं कर रहा है? क्योंकि मैंने सिस्टम को ये नहीं बताया है। क्या नहीं बताया? देखिए यहाँ पर नहीं, डिटेल वाले पे मुझे जाना है, डिटेल वाले पे। तो डिटेल वाले पे चलते हैं एक बार। ये डिटेल वाले को एडिट मोड में खोल रहा हूँ, क्यों? क्योंकि जब इनवॉइस से क्लिक करूँगा, इनवॉइस समरी वाले से क्लिक करूँगा तो यहाँ से मेरी कोई चीज़ पास होनी चाहिए जो मेरे डिटेल वाले में मुझे मिलनी चाहिए। तो ये मैं डिटेल वाले पे आ गया कि समरी से कुछ पास होगा। क्या पास होगा? सबसे पहले तो यहाँ पे पार्टी नेम को थोड़ा आगे कर लेते हैं सो that थोड़ी सी क्लैरिटी आ जाए। Party name, supplier site and invoice amount, paid amount, invoice date, ठीक है। यहाँ पे इनवॉइस नंबर को भी इधर कर ये आ गया। मैं कहता हूँ पार्टी नेम पे फिल्टर लगा रहा हूँ दोस्तों, गौर कीजिए, पार्टी नेम पे फिल्टर। पार्टी नेम पे क्यों लगा रहा हूँ? बिकॉज समरी में भी मेरा पार्टी नेम का समराइज बना हुआ है, तो वहां से मैं party name as a parameter यहाँ पे भेजूं, फिल्टर। और फिल्टर में क्या बोल रहा हूँ, इज प्रॉम्प्टेड। इज प्रॉम्प्टेड मतलब कि जो मेरा सप्लायर वहां पर है वही मेरा यहां पर पास हो जाए। इज प्रॉम्प्टेड का मतलब है जो दिख रहा है वही पास हो जाए। ओके कर दिया, सेव कर दिया। अब देखिए गौर कीजिए, समरी वाले पे कोई फिल्टर नहीं है तो डेटा मुझे इस तरीके से दिख रहा है। गौर कीजिए, हाइपरलिंक बन गए समरी वाले पे, डिटेल वाले पे एक फिल्टर है इस प्रॉम्प्टेड का, किस पर? Party name, because party name is common in both the analysis, right. इसका डेटा भी देखते हैं, देखिए डेटा इसका भी मुझे इजीली दिख गया। अब बारी आती है इसको टेस्ट करने की, तो दोनों को सेव कर देता हूँ एक बार फाइनल चलाने से पहले, सो दैट मुझे पता लग जाए कि समरी और डिटेल चल भी रही है कि नहीं। ये मैंने इसको यहाँ पर गया, समरी वाली रिपोर्ट मैं चला रहा हूँ, गौर कीजिए समरी वाली रिपोर्ट आपकी रन कर रहा हूँ। समरी वाली पे ओपन किया, कुछ कुछ डेटा मुझे आ गया। अब मैं चाहता हूँ एबीसी लिमिटेड जो है, एबीसी लिमिटेड का डिटेल डेटा मुझे दिखाई दे, तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ।
फाइंड इनवॉइस डिटेल, यस, एक न्यू विंडो में मेरे को या सेम विंडो में मुझे खुल जाएगा ओनली ए बी सी का डेटा। ये देखिए दोस्तों, अब की इस प्रॉम्प्टेड फिल्टर लगाने से केवल और केवल उसका डेटा आया जिसका डेटा मैं देखना चाहता हूँ। तो यहाँ पर समरी डिटेल का बहुत ही बेहतरीन एक कंसेप्ट है OTBI report में, बाय यूजिंग टू एनालिसिस वो मेरा यहाँ पर अचीव हो गया। आप एक से दूसरे, दूसरे से तीसरे को बहुत ईजिली अचीव कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो सकती बाय यूजिंग दिस कंसेप्ट। छोटी सी इंफॉर्मेशन थी दोस्तों, मुझे लगा आपको बतानी चाहिए तो मैंने शेयर की। अपने भाई के काम को सपोर्ट करने के लिए, मोटिवेट करने के चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ में अपने भाई को आगे बढ़ाने के लिए अपने ही जैसे कुछ और भाइयों के साथ चैनल भी शेयर करें, साथ में वीडियोस भी शेयर करें, सो दैट वो भी ये इजी इजी कंसेप्ट आसानी से समझ पाए। दोस्तों फिर से मुलाकात होगी एक नए वीडियो में नए कंसेप्ट के साथ, तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। Thank you so much.